अगर अब हैं आपके लिए यह डिजाइन लेकर आहीं हो बेबी स्वेटर पर यह मैंने डिजाइन डाला है और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब ना करें लाइक करें और बैल आइकन पर किलिक करें जिससे मैं जो भी वीडियो डालो वह आप तक उसका नौट सब्सक्राइब यह डिजाइन डाला है इसमें और आर्ट सलाईयां यह प्लेन की है और अब इन आर्ट सलाईयों के बाद फिर मैं यह डिजाइन फिर से रिपीट करूँगी यह बेबी स्वेटर डाल रही बना रही हूं मैं इसकी वीडियो भी जल्दी आपको मिल जाएगी तो सबसे पहले क्या करना है वीडियो स्चार्ट करते हैं यह तो मैं अपने पट्टी के फंदे बना रही हूं कि यह चे फंदे में अपने पट्टी के बना लूँगे अब देखिए अब हम डिजाइन डालना है स्टार्ट करते हैं यह प्लेन सलाहिया बनाई है इसके बाद फिर एक जो है यह चार्ट सलाहिया हम उल्टी उल्टी बनाएंगे यह पूरी सलाहिया उल्टी बनाएंगे इस तरह से पूरी रो उल्टी उल्टी बनाएंगे यह देखिए अब आ गए हम सेकिंड रो पर उल्टी साइड अब सेकिंड रो उल्टी साइड क्या करना है ये पूरी सलाई भी हमने अपनी उल्टी उल्टी बना करके कम्प्लीट कर लेने हैं ये टोटल ऐसी हमने अपनी चार सलाईयां उल्टी उल्टी बना करके complete कर लेंगे चार्च लाइयों के बाद मैं आपको फिर इसको design को बताते हूं ये देखिए total चार्च लाइयां मैंने complete कर लिए है चार्च लाइयों में ये इस तरीके से हमारी दो लाइने बन जाएंगे अब पट्टि के फंदे मैंने बना लिए हैं अब ये देखिएगा क्या करना है सबसे पहले ये धागा मैं आगे लाऊंगी इस तरीके से एक बार ओड़ लाऊंगी और दो फंदों को इस तरीके से इकटा बना देगे फिर धागा स्लाईपर इस तरीके से लाएंगे फिर दो का एक बनाएंगे फिर धागा ऐसे लाएंगे स्लाईपर फिर दो का एक फिर धागा स्लाईपर लेंगे इस तरीके से आगे और दो का एक ऐसे करके हम अपने सारे फंदे इस तरीके से बना लेगे यह फंदा लेंगे सलाइपर से धागा और दो का एक धागा लेंगे सलाइपर से फिर दो का एक इस तरीके से करने पर यह हमारा डिजाइन कुछ इस तरीके से आ जाएगा यह देखिएगा पूरी रो हमें इसी तरीके से अपने complete कर लेनी है आप चाहें तो इधर एक फंदा extra simple बिनके तब ये इस तरीके से जाले डाले अब ये देखेगा ये पूरी रो हमें इसी तरीके से अपने complete कर ले खर आपजा ये तरीके से अपने complete कर ले ग mindfulness कि यह देखिएगा अब डिजाइन के यह लास्ट में आ गई हूं में अब यहां हमारा यह एक फंदा बसता है तो इस संदे को हम ऐसे ही बिन लेंगे कि यह पट्टी के फंदे सीधे बनाओंगी कि यह हमारी फिफ्ट रोग थी कि फिफ्ट रोग सीधे साइड अब आते हैं अपनी सिक्स्त रोग पर उल्टी साइड इच्छे फंदे तो मेरे को वैसे ही बनाने है सीधे सीधे अब यह देखेगा अब यह पूरी सलाई जो है हमनने अपनी उल्टी उल्टी बना करके complete करनी है देखा जाए तो सिर्फ एक रोग का यह डिजाइन है यह जो जाली डाली है यह एक ही सलाई में हमारी complete हो जाती है जी सिक्स्त रोग है दस सलाईयों में टोटल हमारे ये डिजाइन कम्प्लीट हो जाता है तो आप ये दस सलाईय अपने पैटरन पर इसी तरीके से दस सलाई डिजाइन की और आठ सलाई सीधी सीधी ये ही आप रिपीट करेंगे और डिजाइन आपका इस तरीके से ऐसे आजाएगा तो ये देखें ये पूरी रो हम अपने इसी तरीके से उल्टी उल्टी बना करके कम्प्लीट करेंगे ये देखें अब डिजाइन की सेवंत रो पर आ गए है अब फिर से हमने अपने वो चार्च लाईयां उल्टी उल्टी बना करके कम्प्लीट कर लेनी है अब हम टोटल चार्च लाईयां उल्टी उल्टी की बनाएंगे अभी चार्च लाईयां में आपको कम्प्लीट करके दिखाती है यह देखिए फ्रेंड्स यह चार्च लाईयां उट्टि बना करके कम्प्लीट कर ली है और यह डिजाइन कुछ इस तरीके से हमारे पैटर्न पर आ जाएगा यह देखिए प्लीज फ्रेंड्स मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और बैल आइकन पर किलिक करें जिससे में नई वीडियो के नॉटिफिशन मिलती रहें बाई बाई